जाहन सात्यों विद्यापीट श्टेड़पैन में आप सबों का स्वागत है आए हम इस एपिसोड में भारते सम्मीधान एवं राजविवस्था के बारे में बिसेश उपवन्द जो दिया गया है उसको देखेंगे इस जो एपिसोड है इसमें आपको लगवग 20-22 एपिसोड या वीडियो मिलेगा जो कि आपको सम्पूर्ण भारति सम्मिधान एवं राजविवस्था को कफर करेंगे यह वीडियो आपको अगामी BPSC का सिखख भरती एकजाम हो या BPSC का उनतर्मी एकजाम हो या किसी भी तरह का जैसे कि बिहार द्रोगा का एकजाम हो सारे के सारे एकजाम में आपका इस वीडियो से या इस एपिसोड से आपको 2-3 कोशन देखने को मिलेगा यह एपिसोड दिखेगा तो जो की भारतिय सम्मेधानी इतिहास है या आपको इतिहास और पॉलीटी दोनों में कवर किया जाता है तो यह काफी इंपोर्टेंट वीडियो होगा यदि चैनल पर नए हैं तो पिली चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिया बगल में बेल आइकन होगा उसको दवा दिजे ताकि कोई भी वीडियो हमें अप्लोड करें तो आपको नोट्रिकेशन मिल चके चलिए हम आज के क्लास को शुरू करते हैं देखिए जिसमें पहला चेप्टर लिए कवर किये हैं यह है भारतिय सम्मेधानी की इतिहास कार है 31 दिसंबर 16 एस्वी क करने के लिए 15 बर्स का अधिकार पत्र दिया गया था किसको इस्ट इंडिया कंपनी को साथ ही कहा गया कि यदि बेपारिस्टि मजगूत होगी तो इस इस्टिति में परतेक 20 बर्स के पस्चात इस बेपारिक अधिकार पत्र को जो है नवीनिकरन या रिविन्यू किया तो हर एक 20 वर्स के बाद जो है महरानी के दौरा इसको नवीनी करन या रिविन्यू किया जाएगा नेस्ट पॉइंट जो कर रहा है 1608C में ततकालिंग मुगल बादसा जाहंगीर के दरवार में कैप्टन हौकिंग्स नामक राजदूत आया था ति यह जाहिर के दरवार में पूछा जाता है जो अंग्रेज के सबसे पहले जो आया था यह आपका कैप्टन हौकिंग्स यह आया था 1608C में नेस्ट पॉइंट कर रहा है यह राजदूत बिटिस से राजा जेम्स पर्थम का राजदूत था ति हौकिंग्स जो था जो जेम्स पर्थमत का राजदूत था किन्तु इन्हें किसी भी परकार के बेपारिक अधिकार प्राप्त नहीं हुआ रहा इसके द्वारा कैप्टन होकिंग्स को जाहिर के द्वारा किसी भी तरह का बेपारिक अधिकार इसे पराप्त नहें किया गया। पुना बंगाल के नवाब द्वारा बंगाल के छेतर में इस्ट इंडिया कमपनी को कुछ बेपारिक अधिकार भी दे दिया गया। को पलासी के युद में बंगाल के नवाब सीराजु दोला का प्राजाय हो गया था। तो अंग्रेज और बंगाल के नवाब सीराजु दोला के बीच में एक युद होता है पलासी में। कभी कभी पूछ लेता है किस नदी के किनारे बसा हुआ है ये पलासी सहर ये भागी रती नदी या कह सकते हैं तो हुगली नदी जो की बंगाल में है में बसा हुआ है। किस्ट इंडिया कमपनी ने बंगाल के नवाब के पद पर अपने पसंद ब्यक्ति मीर जाफर को बेठाया था। ये भी कहा जाता है कि अंग्रेज के साथ मिलकर मीर जाफर ने शीराजुद अल्ला के साथ आपका विश्वास घात किया था और इसमें शीराजुद अल्ला युद में पराजित हो जाते हैं उसके बाद अंग्रेज के दुआरा ये विश्व घाती या कहा जाता है तो ये मी India Company और डचों के बीच में होता है तो इसमें क्या है अंग्रेज जो है बिज़ाए होता है और डच हार जाता है फिर 2017- Lynycati में Bhandi Wash का यूध को जिसमें फ्रांस की कंपनी को इस इंडिया जो है पराजित कर दिया तो जिसमें डच और अंग्रेज के बीच में होता है अंग्रेज बिजय हो जाता है पर 1760 में बांडिवास का यूद होता है जिसमें फ्रांसीसी और अंग्रेज के बीच में होता है जिसमें अंग्रेज क्या होता है बिजय हो जाता है और इसी के साथ ही East India Company की मजबूती जो है और बक्सर के यूद में हेक्टरन मुनरो के नेत्रूत में बिटिस सेना ने ततकालिक मुगल बास साहालम दूतिये के नेत्रूत वाली त्रिगुट सेना को पराजित कर देता है। बाब सुझा दूद अल्ला था। तो 12 अगस्त 1765 को इलाबाद में संधी होता है साहालम दूतिये और लौड कलाइब के बीच में। 1772 इस भी में इस्ट इंडिया कमपनी का गवर्नर जिसे बंगाल का गवर्नर भी कहा गया है के रूप में वारेन हेस्टिंग को नुक्त किया जाता है। इनी के साहसनकाल में 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट आता है जिसके दौरा बंगाल के गवर्नर को जो है गवर्नर जेनरल बना दिया। जो बंगाल का पहले गवर्नर था इसको 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट आता है उसके बाद बंगाल का गवर्नर जेनरल यानि जेनरल का पद इसमें जोर दिया गया। इस तरह वारेन हेस्टिंग बंगाल का अंतिम गवर्नर और पहला गवर्नर जेनरल बन गया। इस अधिनियम के द्वारा कम्पनी एबम बंगाल के नवाप के द्वारा दोहरी सासन पढ़नाली को पूरी तरह से क्या है समाप्त कर दिया गया अब देखे कुछ नोट्स दे रखा है यहाँ पे ततकालिन ब्रिटिस परधानमंति लौड नौर्थ के द्वारा गोपनिय समित में दोहरी सासन रवस्ता की नीव लौड कलाइब के द्वारा रखा गया था इन्हों ने इसकी नीव इलहाबाद की संधी के द्वारा जो है रखा था निश्टाता है 1773 एक्ट का परमुक प्रभधान देख लेती हैं क्या क्या प्रभधान इंक्रूड क्या गया था पहला क दूसरा पॉइंट जो कह रहा है इस अदिन्यम के द्वारा लौड कलाइब के द्वारा पारम किये गए दोरी सासन पढ़नाली को पूंता समाप्त कर दिया गया तिसरा पॉइंट जो कह रहा है इस अदिन्यम के द्वारा 1774 में कलकत्ता में एक सर्वोश नियाला की होता है यह सारा 1773 के रेगुलेटिंग एक्ष के तहती होता है चौन था देखिए करा इस अधिनियम के द्वारा गवर्नल जेनरल एबं उसके चार सदस मंत्री परिशत को बंगाल का सासन चलाने के लिए अनुमति दे दिया और गवर्नल जेनरल परिशत के चार सदस ये में ज इस अधिनियम के द्वारा जो है एक 24 सदस ये निदेशक मंडल बोर्ड ऑफ डिरेक्टर का गठन किया गया जिसमें एक सदस का कारिकाल जो है चार बर्स का निर्धारन किया गया था फिर नोट्स देखिए कमपनी का सासन जो है 1773 से 1857 तक चलता है इस अधिनियम के द्वार East India कमपनी के करमचारी को नीजी बेपार करने एब भार लेने के पर परतिवन्ध लगा दिया जाता है कि इसके 1773 के regulating act के तहत में पिर्स इनिया एक अब आता है 1784 इसके बारерв हम देख लेते हैं करा या एक 1773 के regulating act की कम्यों को दूर करने के लिए ब्रेटीज संसाद में एक स अधिनियम पारित किया गया जिसे जो है बंदुवस्त क्या बंदुवस्त कानून यानि इंडिया कमपनी के छेत्र को British छेत्र गोशित किया गया किसके 1774 के बाद 1784 के बाद यह British ताज के स्वामित वाला पहला बैधानिक दस्तावेश था दूसरा कड़ है इसा दिन्यम के दौरा East India कमपनी के सभी परकार के कारियों को दो भागों में बाट दिया गया, किसमें 1784 के पिट्स अंडिया एक्ट के द्वारा, दो भागों बाटा था, पहला जो था विपारीकार, दुसरा जो था राजनितिकार, विपारीकार के देखवाल निर्देशक मंदल में Board of Director को सुपूर्द किया गया, जबकि कम्पणी के र से घटा कर तीन कर दिया गया इन तीन में एक से जो है नाम पंदी हुआ करते थी जिसे नाम पंदी नाम रखते था अब आता है 1786 के संसोधात्मक अधिनियम ठीक है यह अलग है 1786 के संसोधात्मक अधिनियम कहरें लॉड करनवालिस को भारत के गवर्णर जनर्र का पज़्यक पहला कर रहा है करनवालिस को गवर्नर जनरल एवा मुख सेनापती दोनों की सक्तियां दे दिया गया दूसरा कर है करनवालिस को बिसेश परिस्थितियों में स्वब परिसद गवर्नर जनरल के नियम को निरस्थ करने तथा अपना नियम लागू करने का भी अधिकार जो है द तक के लिए सुरक्षित जो है कर लिया जाता है इस अधिनियम के द्वारा Board of Controller नियंत्रन बोड के सभी सदस का बेतन भारती राज़स उजे देने की बात कहा जाता है किस अधिनियम के द्वारा तो 1793 के अधिनियम के द्वारा साथ ही Governor General को प्रांतिय प्रशाशन के लिए उन 1833 ये तीन वो से तो लगभग आपको दो से तीन कोशन हर एक एक एकजाम में देखने को मिलता है तो आइए इसको हम बढ़ियां से देखें करा है इस अधिनियम के दौरा पहली बार इस्ट इंडिया कमपनी के बेपारिक एक अधिकार को सिमित कर दिया गया किसमें 1813 के चार् कि बेपार को छोर कर से सभी बेपारिक एक अधिकार को चीन लिया गया तो चीन एबं भारती चाय का जो बेपार था उसको छोर करके से सभी बेपारिक अधिकार को जैश्ट इंडिया कमपनी के दौरा चीन लिया गया करे इस अधिनियम के द्धृर्प भारत में इसाई धर्म के परचार के लिए भी छूट दिया गया विज्ञान इत्यादी के विकास एबंपुना उत्थान के लिए परतेक बर्स एक लाख रुपया खर्च करने का भी परमदान किया गया तो इसमें यादर्खेगा कहता है कोशन भी आता है चाय और चीन के वेपारिक अधिकार छोरकर सब वेपारिक अधिकार जो छीन लता है वो कौन सा अधिनियम में आता है तो 1813 के चार्टर अधिनियम में आता है इसाय धर्म का परचार 1813 के चार्टर एक्ट के दौरा कहता है स बिलियम बेंटिंग के सासनकार में पारित हुआ था इस ता धिनियम के द्वारा बंगाल के गवर्नर जेनरल को भारत का गवर्नर जेनरल बना दिया गया और इस ता लौड बिलियम बेंटिंग बंगाल का अंतिम गवर्नर जेनरल एबं भारत का पहला गवर्नर जेनरल बना द वो लौड बिनियम बेंटिक बनता है। वो लौड मैकाले का निक्ति किया गया था। वो लौड मैकाले का निक्ति किया गया था। ये सारे हम पर रहें 1833 के चार्टर एक्ट के बारे में। इस अधिनियम के द्वारा पहली बार इस इंडिया कमपनी के करमचारी के लिए खुली परतियुकता परिछा का अधार बनाकर निक्ति की बात किया गया था। इस अधिनियम के द्वारा पहली बार भारत के लिए एक जो अलग से एक 12 सदस्य बिधान परिशत का ब्यवस्था किया गया और केंद बिधान परिशत में भारतिय सदस्य की निक्ति की भी बात किया गया। तो पहली बार 1853 के चार्टर एक्ट में 12 सदस्य के बिधान परिशत जो उसका ब्यवस्था किया गया और केंद बिधान परिशत में भारतिय सदस्य की निक्ति की भी बात कही गयी थी। 1854 इस भी में सिविल सेवा की भरती के लिए लौड मैकाले ने अपनी सिफारिस दिया था। इसके बार जो आता है 1858 का भारत सासन अधिनियम इससे पहले 1857 का बिद्रो होता है और इसके बार जश्ट आता है 1858 के भारत सासन अधिनियम इसके बार जो है ताज का सासन स्टार्ट हो जाता है और ताज का सासन 1859 से लेकर 1947 जब तक भारत अजात होता है तब तक ताज का स अब देखिए 1858 के भारत सासन अधिन्यम के बारे में क्या-क्या मुख बिंदिये दिये गए हैं। इस अधिन्यम के द्वारत में एक नया पद राज सचीब को बनाया गया। के किसी सदस को किया जाता था जो ब्रिटिस संसद के परती जिम्यवार होते थे और इसे राज सचीब के सहयता के लिए एक 15 सदसिये सलाकारी परिशीद का भी गठन किया गया था। नेस्ट पॉइंट जो कर रहा है इसमें भारत के पर्थम राज सचीब के पद पर लॉड एस्टेलिन का न्यूप्ति किया गया था। 1857 के करांति के पश्चाज ब्रीटिन की महरानी विक्टोरिया ने लॉड कैनीन के नाम का एक घोसना पत्र भेजा जिसे लॉड कैनीन ने इलावाद में एक न नमबर 1858 को पठा जिसमें कहा गया था कि अब इस्ट इंडिया कमपनी के सासन पूरी तरह से समाप्त कर दिया ग ठीक है यह याद दखिएगा मैगना काटा ओफ इंडियान लिवेटी किसे कहा गया तो महरानी का जो घोसना पत्र आता है जिसको लॉड केनिन के दवारा एक ने नमबर 1859 में इलहाबाद में पढ़ा जाता है इसको ही मैगना काटा ओफ इंडियान लिवेटी कहा गया है अब भारत परिशद अधिनियम स्टार्ट हो जाएगा जो की 1861 में आता है इस अधिनियम के दौरा भारत में विभागे परनाली मंत्री मंदल परनाली या पोर्ट फोलियो परनाली को बैधानिक दर्जा दिया गया था शुरुवात 1869 में लौड केनिन के दौरा इसे किया जा इस अधिनियम के दौरा मुंबए तथा मदरास प्रेसिडेंसी को बिधाई सक्ति कानून बनाने की सक्ति दे कर विकेंद्री करन का सुरुवात किया गया इसी अधिनियम के दौरा 1862 इस्वी में तीन भारतिये जो है बनारस का राजा पटियाला का महराज एबं सर दिनकर र में पिंजाब में बिधान परिशत का भी गठन किया गया था इसी अधिनियम के दौरा 1862 इस्वी में कलकत्ता बंबे मदरास में हाई कोट की भी अस्थापना किया गया किसके 1861 के भारत परिशत अधिनियम के दौरा इस अधिनियम के दौरा बिधान परिशत के कारियों में बिर्धी किया गया और उसे बजट पर बहस करने तथा सार्वजनिक मुद्दों के विशाय पर प्रश्न पुछने का अधिकार दिया गया किन्तु अभी भी विधान परिशत को बजट पर मतदान करने का अधिकार जो है नहीं दिया गया था इसी अधिनियम के द्वारा अपर्तेक्ष निर्वाचन परनाली को मानिता दिया गया था इस अधिनियम की एक पर्मख बिसेस्ता निर्वाचन पदत्ती का आरम किया जाना था जो अपर्तेक्ष रूप से गैर सरकारी सदस नगरपाली का जिला बोट इत्यादी के द्वारा कि जाने की बात कहा गया था नेस जो आता है उसके बात दाता डिरेक्ट 1909 के भारत परिशत अधिनियम इस अधिनियम के पारित होने के समय भारत का वाइसराय लौड मिंटो थे तथा भारत का राज सचीव लौड मारले थे अता इस से अधिनियम को मारले मिंटो सुधार के नाम से भी जाना जाता है 1909 के भारत परिशाद अधिनियम के द्वारा भारत में पहली बार मुसल्मानों के लिए पिर्तक निरवाचन छेत्र व्यवस्था किया गया था और इस तरह भारत में पहली बार संपरदाइकता की बीज पर मोहर इसी अधिनियम में लागा गया था यानि संपरदाइकता चुनाओ के लिए जो 1909 का अधिनियम में था इसमें इसको पारित कर दिया गया और मुसल्मान के लिए अलग से निरवार रिचित छेत्र का भी व्यवस्था किया गया था भारत परिशाद अधिनियम अब देखिए इसके बार जो आता है 1919 का भारत परिशाद अधिनियम इस अधिनियम के पारित होने के समय भारत का गवर्नर या वाइसराय लौड चेम्सफोर्ट थे जबकि भारत का सचीव मौन्टेग्यू थे अता इस अधिनियम को मौन्टेग्यू चेम्सफोर्ट सुधार के नाम से भी जाने जाता है इस अधिनियम को 1921 में जो है लागू किया गया था अगस्त घोसना देखिए जो कि 20 अगस्त 1917 को भारत के राज सचीव मौन्टेग्यू के द्वारा जो है लाया जाता है इस अधिनियम के द्वारा प्रांतों में दोयद सासन परनाली को लागू किया गया साथ ही पहली बार भारत में दूशाद नात्म व्यवस्था एवाँ परत्यक्ष निरवाचन परनाली को मान्यता दिया गया था करहे इसी अधिनियम के द्वारा संपर्दाइकता को और बढ़ाने के लिए सीख, इसाई, एंगलो, इंडियन, जिसे यूरोपियन करते हैं के लिए पिर्थक निवाचन, छेतर को भी मान्यता दिया गया था करहे इस अधिनियम के द्वारा महिलाओं को भी मतदान करने का अधिकार दिया गया, इसी अधिनियम के द्वारा प्रांतों में आंसिक उत्तरदाई सासन व्यवस्था की नीव रखी गई और इसके अंतरगत प्रांतिय सासन को दो भागों में बाटा गया, पहला भाग जो था आरक्षित बिशाय परशासन और दूसरा भाग जो रखा गया ये हस्तांत्रिक्त बिशाय परशासन आरक्षित बिशाय जिसमें रक्षा, नियाय, बित, पुलीस, बिदेशी मामले, सिचाई, बिजली, अकाल सहता पर कानून बनाने के लिए गवर्नर जनरल को कारेकारी अधिकार दिया गया जबकि हस्तांत्रिक्त बिशाय जैसे अस्तानी सोसासन, सिक्षा, किर्सी, चिक्रिच्षा, उद्योग, निर्मान, विभाग, इत्यादी पर कानून बनाने का जो अधिकार है इसके लिए लोक मंत्री को उत्तरदाई बनाया गया इसी अधिनियम को 1918 SP में प्रकासित किया गया था एवं इसे अंतिम रूप से 1921 SP में जो है लागू कर दिया गया इस अधिनियम के दौरा प्रांतों में 2765 एक अप्रेल 1921 को लागू हुआ जो की अप्रेल 1937 तक चलता है उसके बाद जो है 2765 को खतम कर दिया जाता है कर इस अधिनियम के पहशात एकवार्थ समीति ये यादर कि एकवार्थ समीति के सिफारिस के अधार पर आम बजट से रेल बजट को 1925 में अलग किया साथी 1926 SP में भारत में लोक से वायोक पबलिक सर्विस कमिसन या काजभी गठन किया गया था केंद्रिय बिधान सभा के पर्थम अध्यक जो बने थे ये बने थे सर फैडरिक होईट बने थे केंद्रिय बिधान सभा के पर्थम पाध्यक जो बने थे सचिता नंसिनहा बने थे और किंद्रे बिधान सभा के पर्थम भारती अध्यक जो बने थे ये बने थे बिठल भाय पटेल सैमन कमिशन 1919 के अधिन्यम के अनुसार इस अधिन्यम के द्वारा स्थापित संस्थाओं की पुनर समिच्छा है तो दस वर्ष के बाद एक समिच्छी का गठन किया जाना था ततकालिन ब्रिटिन एवन भारत के परिश्टित के परवावित होकर ब्रिटिस सरकार ने 1919 के अधिनियम के समिच्छा करने के लिए 1927 में ही एक आयोग का गठन किया चुकि इस आयोग के अध्यक्सर जौन सैमन थे इसलिए यह आयोग सैमन कमिच्छन के नाम से परशिद हुआ याई 1927 में सैमन कमिच्छन का गठन होता है और 1928 में भारत आता है और किसले गठन होता है तो 1919 के अधिनियम को पूर्ण डियक्छन करने के लिए 10 बर्स के पस्चाद इसका गठन किया जाता है अब देखिए करहा सैमन कमिच्छन का गठन की घोसना आत नाम पर 1927 को की गई सैमन कमिच्छन पहली बार तीन फरवारी 1928 को भारत पहुंचता है और यह दर रखे यही सैमन कमिच्छन है जिसमें लाहर में लाला लाजपत राय इसका बिरोद करते हैं और इसके बिरोद करने के कारण नहीं इसके लाठी की परहार होती है जिसके कारण वही लाला लाजपत राय की मिर्ती हो जाती है सैमन कमिच्छन साथ सदस ये आयोग था जिसमें सभी सदस अंग्रेज थे ठीक है इसमें एक भी सदस भारतिय नहीं होने के कारण इसको भारतिये ने मानने से इनकार कर दिया मैं 1930 को सैमन कमिशन ने अपना रिपोर्ट प्रस्तुत किया सैमन कमिशन द्वारा रिपोर्ट प्रस्तुत किये जाने से जो है पहले या घोषना की कि सैमन कमिशन के रिपोर्ट पर विचार करने के लिए लंदन में गोल में सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा इसके बाद आता है भारत परिषद अधिनियम 1935 आता है इसके भारत के वाइसरे लॉर्ड विलिंग अटन थे तथा बिटिस परधानमंती रैमजे मैकडोनल्ड थे इस अधिनियम को 3 जुलाए 1936 को आंसिक रूप से लागू किया गया किन्तु अपरे 1937 में पूरी तरह से इसे लागू कर दिया गया इस अधिनियम के द्वारा प्रांतों को स्वैता दे दिया गया तथा केंद्र में द्वत सासन परणाली को लागू किया गया इस अधिनियम के द्वारा प्रांतों को पूंत उत्तरदाई सासन व्यवस्ता चलाने की अनुमती दे दिया गया जिसके तहत 1937 में निर्वाचन किया गया जिसमें भारती राष्टी कॉंगरेस को बहुमत मिला किन्तु 1949 में पुना सरकार गिर जाती है और इसी की उप्लक्ष में यादिगा जो मुस्लिम लीक के द्वारा जो था सो मुक्ती दिवस मना जाता है जब कॉंगरेस की सरकार 1949 में गिर जाता है करहा है 1935 के अधिनियम के द्वारा भारत में पहली बार एक अखिल भारती संग की अस्थापना की बात कहा गया था जिसमें राज्यों को तथा दिसी रियासतों को अखिल भारती संग का एक इकाई के रूप में मानता दिया गया इसके अतिरीत केंदर एवम राज्जियों तथरा इसी रियास्तों के बीच आने वाले बिभिन विशाय को बटवारा कर दिया गया और उसमें 30 सूची बनाकर रखा गया था तो इसमें तीन सूची यो था तो पहला जो था संग सूची जिसमें 69 विशाय रखा गया दूसरा जो था राज सूची इसमें जो है आपको जोवन विशाय रखा गया इसके तिसरा बात देखेगा संबर्ती सूची जिसमें 36 विशाय को रखा गया था सेश को अफ़ेष सूर्ची में डाल दिया घया जिसपर कानूर बनाने कादिकार वाय सरय को दिया गया था करह साधिनयम के द्वारा दलित बर्ग महिला बर्ग और मजदूर बर्ग के लिए भी पिर्थक निर्वाचन छेत्र के मानता दिया गया मुद्रा एबम साक पर्नियंतर रखने के लिए RBI किया अस्थापना किया गया इसके पहले गवर्नर ओश्वर्न एस्मीत को बनाया गया था संग लोकसेवायोक, राज लोकसेवायोक सन्यूक्त लोकसेवायोक किया अस्थापना किया किसमे सब पर हैं भी 1935 के भारत परिस्द अधिनेयम के बारे में 1937 में संग्य नियालाई की अस्थापना किया गया जिसम सुप्रीम कोट गर है जिसका पहले मुख नियादिस सर मौरिस गेविरियर को बनाया गया यह अधिनेयम भारत में पून उत्तरदाई सरकार को असथापित में मील का पत्थर साबित हुआ जिसमें जो है तीन सो एकीस धाराएं और दोस अनुसूचियां सामिल थी इस अधिनियम के दुआरा एक ग्यारा राज्यों में छो राज्य बंबे, बंगल, बिहार, असम, सन्युक परांथ और मदरास को दूसर अधनात्मा विवस्था पारम किया हमारे समिधान निर्माताओं ने समिधान बनाने में जो समिधान का लग असी परतिसत हिसा इसी अधिनियम से लिया गया है, हमारे जो समिधान है उसका बुलू प्रिंट के नाम से भी जाना जाता है, कौन? 1935 का भारत परिसत अधिनियम जो हमारे समिधान का बुलू प्रिंट के नाम से भी जाना जाता है, और इसमें हमारे समिधान में असी परतिसत हिसा जो है, यही 1935 का अधिनियम से लिया गया है, अता इस अधिनियम को भारतिस समिधान का बुलू प्रिंट भी कहा जाता है, हल अनेक ब्रिक वाला इंजन रहीत गारी यह मोमध अली-जिन्ड के द्वारा किसoure-935 के अधिनियम को कहा था अलि-जिन्ना ने इस था सरा सरा हुआ रदी की टोकरी में फेकने वाला एक्ट ठीक है ये मुहमद अली जिन्ना के द्वारा कहा गया था मुहदन मुहन मालिवे ने कहा था बाहरी रूप से जितने जनता अंत्रात्मक है एवं आंत्री रूप से इतना ही ये खोखला है सी राजगुपल चारी के द्वारा कहा गया था दोयत सासन से भी बडर या दोयत सासन से भी बुड़ा है यह सारा कमेंट 1935 के बारे में कहा गया है इसके बात आता है केप्स मिसन जो की 1942 में आता है करेदुत्य विश्यूद के दोरान ब्रीटिस सरकार को यह विश्वास हो गया था कि अब भारतियों की मांग को अधिक दिन टाल नहीं जा सकता है इसके अतरिक्त अस्टेलिया अमेरिका चीन इत्यादी देशों ने भी ब्रीटिस सरकार पर धीरे-धीरे दवाब बनाया जा रहा था जिसके फल्सुरूप 11 मार्च 1942 S.P. को अंग्रेजी सरकार ने स्टेफोर्ड क्रिप्स की अध्यक्सता में एक मिसन भेजा जिसे क्रिप्स मिसन कहा गया था यह मिसन 23 मार्च 1942 को भारत पहुँचा जिसमें कहा गया था कि युद जितने के पास्चात भारतियों के लिए समिधान बनाया जाएगा क्रिप्स मिसन को अश्विकार करते हुए पोस्ट डेटेज चेक की संगया दिया जिसके बाद जिआला नहरून ने जोह दपते हुए बैंक या लूटते हुए कर दिजे दूबते यहां दूबते लगा दिजे दूबते होई बैंक सब दूजिश्में जोर दिया है ठीक है क क्रिप्स मिशन के सफलता का सबसे बड़ा कारण त्यागने या गरहन करने की नीती थी। इसके बाद आता है कैबिनेट मिशन 1946। कैबिनेट मिशन 24 मार्च 1946 को भारत आया जिसमें सदस्य मिशन था जिसमें मिशन का राज सचीब जो था पैथेन लावरेंस या तरीक एस्टेपोट क्रिप्स एबाम एबी एलेकजेंडर भी इसमें सामिल था। कैबिन मिशन का मुक दिस भारतियों के लिए सत्ता का हस्तांतरन का उपाय ढूंड़ना था इस मिशन के द्वारा भारतियों के लिए एक योजन बनाया गया जिसमें निमलिखित बाद कहे गए थे पहला बात जो था समिधान निर्मान के लिए जल्द हो समिधान सभा का कर दिया जाएगा इसके अतरिक एक अंत्रिम सरकार भी गठन किया जाएगा पारहम में कैबिनेट मिशन योजना को सभी राजनिती दलने स्विकार किया किन्तु पाकिस्तान की असपष्ट उलेख नहीं होने के कारण मुसिलिम लीग ने इसे अस्विकार कर दिया कैबिनेट मिशन योजना के बाज जो है समिधान सभा का गठन के लिए और परतेक्ष निर्वाचक परनाली को अधार बनाए गया जिसमें कहा गया समिधान सभा में कूल 389 सदस होंगे जिसमें 292 सदस बिस प्रांत के सदस होंगे और 3 परतिनीधी देशी रियासत के होंगे से चार परतिनीधी चीप आप कमिशनर यानि मुख आयुक्त होंगे कैबिनेट मिशन योजना के अधार पर अंतरिम सरकार के गठन के लिए बरस 1946 सभी में निर्वाच चन किया गया जिसमें परतिक 10 लाख आवादी पर एक परतिनीधीत की ब्यवस्ता किया गया इस चोदा सदस ये थी जिसमें कांगरेस के तरफ अंतरिम सरकार बाने की वेवस्ता की गई वेवस्ता से देखेगा चोब मुस्लिम लिवस्ता से पांच सदस देखेगा भारतिय इसाई के तरफ से एक सीकर तरफ से और एक जुथा पार्सी के तरफ से एक सदस होने की बात कही गई थी जब आलार्यूके नेतृत में पहली बार 24 अगस्त 1946 को अंतरिम राष्टे सरकार का गठन किया गया जिसमें मुस्लिम लिग हिस्सा नहीं लिया था अनतरिम सरकार का गठन कर दिया गया और इस सरकार का अध्यक जो बने थे ये लोड बेवल बना था नेस्ट पॉइंट देखिए नेस्ट पॉइंट देखिए नेस्ट पॉइंट पॉइंट देखिए नेस्ट पॉइंट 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 देखिए नेस्ट पॉइंट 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 मिस he किलिमेंट एटली ने सत्ता हस्तांत्री से समंधित योजना की व्यवस्था के लिए मॉंट बेटन को भाहत में वाइसरय बना कर भेजा 22 मार्च 1947 को इश्वी को मॉंट बेटन भारत पहुचा और भाहत के सभी राजनिती दल में मुख रूप से मुस्लिम लीग एवं कांगरे इसके भी समझोता करना चाहा अंतंत तक सरदार बलब है पटेल एबम जवाब लिरू ने जो है पाकिस्तान मांग को स्विकाल लिया या समती दे दिया इसके पस्चात मॉंट बेटन पुना बीटन चले गए और 3 जून 1947 इस भी को भारत के विवाजन के संदर में एक योजन और इस योजना की परमुख बिंदिये जो है निमलिखित हैं पहला बिंदु इसमें दिखिये भारत बिभाजन करके दो राष्ट पाकिस्तान और भारत बनाया जाएगा दूसरा बिंदु जो कहा गया पिंजाब और बंगाल परांत का बिभाजन वहां के जनमत संहर क्याध अंत में 4 जुलाए 1947 को भारती सोतंता दिनयम बीटी संसद में परस्तुत किया गया जिसे बीटी संसद ने 18 जुलाए 1947 को स्विकार कर लिया और 14 अगस्त की मधराती को जो है भारत का बिभाजन करते हुए 15 अगस्त 1947 इस भी को भारत को अजादी दे दिया गया अब अजादी के बात दिखेगा तो भारत का जो पहला मंदल बना था 1947 में इसमें जवालल नेरु जो है इसको परधान मंतरी राष्ट मंदल तथा बिदेशी मामले और बैग्यानिक सोत का मंतरी बनाया गया था सरदार बललाभ है पटिल दिखे तो गिरी मंतरी सुचना परसारन और राज मामले के मंतरी बनाया था जग्जीवन राम को वही मंतर रखे गए थे स्रम मंतरी अरुणाश रेल मंतर आला है बानिज मंतरी बीयार अम्बेटकर जी को कानून मंतरी बनाया गया मौ Alexis Olник Lunduk 真的 Heart attendant को सिख्षा मंतरी कुर्ण जी होर मुष जी को या CBER भावा भिकाय थे को यह आपको वानि मन्तरी बने थे ऐर के सन्मुक सोग मामलिक मन्तरी बनाया गया सरदार बलब है पट्रिल को गिरीश सूचना मन्तरी परसारण एभउब राज मामली को मन्तरी राजिनत को रेलवे मंत्रा लाए जग जीवन राम को सरम मंत्रा लाए अरुना सफली को रेल मंत्रा लाए आयार चुंदरी गर को बानीज मंत्रा लाए बी आर अम्बेत को कानुन मंत्रा लाए मौलाना अबुलकला मजात को सिक्षा मंत्रा लाए कुरंजी होर्मुस जी को या सी एच भ मंत्री ये सोतंदर भारत की पहला मंत्री मंडल का अबिश्थार हुआ था तो इस तरह से देखिएगा तो इस तरह से आज हम भारतिय सम्मेधानिक कितियास को यहीं पर कंप्लीट करते हैं नेश्ट जो आपका दियाटू आएगा इसमें देखेंगे सम्मेधानिक निर्मान की परिकिरिया तो मिलते हैं नेश्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैवाद